नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे बाजार की। बाजार में फिर से बड़ा धमाका हुआ है, आज भी गजब का मोमेंटम चल रहा है बाजार में, गजब का प्रॉफिट हो रहा है। जो भी लोग बढ़िया स्ट्रेटजी से, बढ़िया रूल्स एंड रेगुलेशन से ट्रेड कर रहे हैं। अभी आपको क्या समझना है, बाजार अपने बहुत बड़े रेजिस्टेंस के ऊपर आकर खड़ी है, ऑल टाइम हाइज के आप ऊपर आकर खड़ी है जो कि निफ्टी का है। आप यहाँ पर देख सकते हो ये निफ्टी का ऑल टाइम हाई है। दो दिन में ऐसा मोमेंटम आया कि बाजार ने सबको पीछे छोड़ दिया। बहुत से स्टॉक्स हैं जिनका जिक्र करना है, लेकिन सबसे पहले जिक्र होगा निफ्टी बैंक का। ये तो तूफानी तेजी हमको दिखा रहा है, कमाल का, कमाल का निफ्टी बैंक में तेजी। ये मतलब होता है ना कि ऐसी तेजी शायद ही किसी ने देखी हो पिछले कुछ दिनों में। जितने भी लोग नए होंगे वो सब, उनके लिए ये एक महज सपना रहा होगा कभी निफ्टी और निफ्टी बैंक इतना तेजी हमको दिखा दें एक ही दिन में। खैर, अभी जो निफ्टी को अचानक से दो दशमलव तीन चार प्रतिशत से जहां निफ्टी ट्रेड कर रही थी खींच कर लाया है, वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज। अगर आप देखोगे इसलिए पिछले, इसकी पिछले एक डेढ़ घंटे की कैंडल्स गजब का यहाँ अपटिक आ रहा है। SHORT_COVERING यहाँ पर बहुत धड़ाम धड़ाम हो रही है, मतलब विस्फोट हो रहा है SHORT_COVERING का। आप देख पाए होंगे कल जब मैंने आपको इंट्राडे में ये स्टॉक दिया था, मैंने आपको नेगेटिव ट्रेड लेने के लिए ही मना किया था, इसी कारण क्योंकि मुझे पता था कि ये सपोर्ट लेकर ऊपर जा सकता है और वही हुआ। बहुत बेहतरीन मोमेंटम यहाँ पर आ रहा है। एक स्टॉक जिसका जिक्र हम बिल्कुल इग्नोर ही नहीं कर सकते, टाटा मोटर्स पंद्रह परसेंट का अपर सर्किट, भाई साहब पंद्रह परसेंट से भी ऊपर इस वक्त ये ट्रेड कर रहा है। सोलह सत्रह परसेंट का ऊपर, सोलह पंद्रह परसेंट का भी अपर सर्किट देख लीजिए टूट चुका है और उसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। शॉर्ट सेलर्स की खैर नहीं है इस स्टॉक में। स्पेशल वीडियो बनाई हुई है, कहां पर आपको लेने को बोला था वो वीडियो जरूर देखिएगा, जरूर से जरूर देखिएगा, जिससे कि आपके लिए बेटर इंसाइट जनरेट हो पाए किसी भी स्टॉक में ट्रेडिंग करने के लिए। अगर आप श्री सीमेंट की बात करोगे, यहाँ पर भी दो दिन में भयंकर अपटिक आया हुआ है और आपको जब मैंने रिजल्ट इनका डिस्कस किया था एक बात बताई थी कि इस स्टॉक को यहाँ पर खरीदना चाहिए, वीडियो जाकर देखिएगा, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। एक स्टॉक और जिक्र करूंगा, उसके बाद निफ्टी का एनालिसिस दूंगा। कौन सा? फेडरल बैंक, कब कहा था, वीडियो जाकर देखिएगा। अभी वापस आते हैं, बाजार क्यों भाग रही है, तो सिंपली बात को समझिएगा। नी जर्क रिएक्शन हम दिखा रहे हैं, ग्लोबल मार्केट्स को हम इशारा दे रहे हैं, ग्लोबल मार्केट्स हमारे इशारे पर झूम झूम कर रही हैं। क्या हुआ, कल हमारे यहाँ बजट आया, ठीक, बजट के बाद हमारी बाजार इतना भयंकर अपटिक दिखाई कि ग्लोबल मार्केट्स चीयर कर गई, मतलब उनको बड़ी खुशी मिली, वाह यार इंडिया में इतना बेहतरीन बजट आया, सब खुश हो गए और उसी को देखते हुए ग्लोबल मार्केट्स ऊपर ट्रेड कर रही हैं। ठीक, अब जब ग्लोबल मार्केट्स में एक मतलब, अ, खरीदारी आई, लौट कर आई, तो हमारी बाजार उसको देखकर एकदम कॉन्फिडेंस में आ गई, चलो भाई हमको पूरी, पूरा वर्ल्ड फॉलो कर रहा है, हम ग्लोबल मार्केट्स को देखेंगे। और अमेरिका में भी बहुत बेहतरीन डेवलपमेंट्स हुए हैं। और जब बाजार गिरी हुई थी, यहाँ पर मैंने आपको ढेर सारी, अ, बाइंग अपॉर्चुनिटी बताई थी, आपको बोला भी था, इंडियन स्टॉक्स भी आपके साथ मैंने शेयर किए थे और सभी स्टॉक्स की आप परफॉर्मेंस जाकर चेक कीजिएगा कितनी बेहतरीन परफॉर्मेंस आई है। यहाँ से निफ्टी तो इतना ही ऊपर आई है, दो दिन में निफ्टी सात पाँच से सात परसेंट ऊपर आई है और हमारे, हमारा जो पोर्टफोलियो है वो ग्यारह परसेंट के आसपास ऊपर है। जो भी मैंने आपको स्टॉक सजेस्ट किए थे, चाहे वो छब्बीस जनवरी वाला पोर्टफोलियो हो चाहे जो भी हो। अभी इसके बीच हमको क्या मतलब अपना कॉम्बिनेशन बनाना चाहिए, यहाँ पर हमको क्या करना चाहिए, मैं आपको कई बार समझा भी चुका हूँ। मैंने आपको प्रॉफिट बुकिंग की सलाह पहले ही दे दी है, जो भी लोगों ने वीडियो देखी होगी वो समझ गए होंगे क्या करना है। यहाँ पर हम फ्रेश बाइंग तब करेंगे जब हमको निफ्टी अपने हाइज को पार करती हुई दिखाई देगी। अभी भी हमारे पास बाइंग अपॉर्चुनिटी बहुत जगह अवेलेबल है, जैसे कि आज सब कुछ भाग गया था, रिलायंस नहीं भागा था। और ये चीज़ मैंने आपको समझाई हुई थी कि रिलायंस आपको खरीदना है, खरीदना है, खरीदना है। और अठारह सौ पचास में अगर आप, अठारह सौ साठ में अगर आप रिलायंस नहीं खरीदोगे, कब खरीदोगे? देख लीजिए सत्तर पचहत्तर रुपये का रिटर्न एक ही दिन में इसने दे दिया, जो कि बहुत बड़ा रिटर्न होता है एक दो हज़ार रुपये के स्टॉक में। आई होप आप बात को समझोगे। अभी निफ्टी के भागने का कारण क्या है? सबसे बड़ा कारण मैं जो दो दिन से डिस्कस करता हुआ आ रहा हूँ, SHORT_COVERING। इसके अलावा कोई कारण हम कह ही नहीं सकते कि इसके अलावा कोई कारण है। जो भी आपको कारण बता रहा है वो आपको गुमराह कर रहा है। अब ये SHORT_COVERING हुई क्यों, ये भी तो हमको समझना होगा। SHORT_COVERING हुई बजट के कारण। मैंने कल जो डेटा आपके साथ शेयर किया था बिल्कुल वही डेटा बनकर आ रहा है। बजट के कारण जो SHORT_COVERING हुई, ग्लोबल मार्केट्स को देखते हुए हमारी बाजार गजब का मोमेंटम दिखा रही है, अभी आकर रेजिस्टेंस पे खड़ी हैं। अब यहाँ से फ्रेश शॉर्ट्स बहुत तगड़े से क्रिएट होंगे और इसीलिए बाजार के लिए ये लेवल अब अहम हो जाता है। कल मैं जितने कॉन्फि मतलब आपको बोल रहा था कि बाजार अभी अब ये अपटिक कंटिन्यू कर सकती है, लेकिन अब मुझे यहाँ पर एक बार के लिए लग रहा है अब बाजार को यहाँ पर एक हॉल्ट लेना पड़ेगा। हॉल्ट हो सकता है कि एक फ्लैग पैटर्न बनाए कि बाजार यहाँ यहाँ मूव कर चुकी है, अब यहाँ पर ऐसे ऐसे मोमेंटम करे और फिर एक अपटिक दे, ये हो सकता है, मोस्ट प्रोबेबली यही होगा। लेकिन यहाँ पर अगर ग्लोबल मार्केट्स नेगेटिव हो जाती हैं या कुछ, अ, कुछ इवेंट होता है ग्लोबल सिनारियो में, तो हमारी बाजार में एक प्रॉफिट बुकिंग यहाँ से आ सकती है। उसके लिए आप तैयार रहिएगा, आपको अपॉर्चुनिटी ग्रैब करने की कोशिश करनी चाहिए। आई होप आपको बातें समझ में आई होंगी। जितने भी स्टॉक्स का मैंने जिक्र किया इन पे स्पेशल वीडियोज़ हैं, जाकर देखिएगा। रिलायंस पे काफ़ी ज़्यादा डिमांड आई है वीडियो की, इस पर हम वीडियो बनाएंगे। टाटा मोटर्स पे बना चुके हैं और इंडिगो पेंट्स, इसको हम कैसे भूल सकते हैं भाई साहब। इंडिगो पेंट्स ने तो जो आज हाल दिखाया हमको, मतलब सबको प्रॉफिट देने वाला ये स्टॉक बन चुका है आज। कैसे, यहाँ पर किसी को लॉस नहीं हुआ होगा, क्योंकि मैंने सबको बाइंग करने के लिए बोला था, कल ही बोला था कि ये स्टॉक जैसे ही आपको ऊपर के लेवल से सस्ता मिलता है आपको बाइंग इनिशिएट करना चाहिए। और पाँच मिनट की कैंडल पे आपको देख, आप देख लीजिए ये स्टॉक हमको सस्ता मिला ऊपर के लेवल से और हमको बाइंग करनी थी। और देख लीजिए बाइंग हमारी कितनी बेहतरीन, कितनी कारगर हुई। इस पर भी स्पेशल वीडियो मैंने बनाई हुई है, वो, वो ज़रूर देखिएगा। तो इस वीडियो में आपको क्या जानने को मिला, सबसे पहली चीज़ बाजार क्यों भागी, मैंने बता दिया। SHORT_COVERING के चलते हुए बाजार भाग रही है, उस पर मेरी अलग से वीडियो है, आप देखिएगा कैसे शॉर्ट कवर करने पे बाजार भाग जाती है। दूसरा, ग्लोबल मार्केट्स को देखते हुए हम सब चलेंगे। बजट की जो एक्सपेक्टेशन थी वो पॉजिटिव साइड ही रही। और देखो बजट से लोग कुछ मतलब उल्टा पुल्टा एक्सपेक्टेशन लगाकर बैठे थे, ऐसा कुछ हुआ नहीं, इसीलिए मोमेंटम आ रहा है। आई होप आप ये बात पहले से भी जानते होंगे अगर आप हमारे साथ जुड़े होगे तो। तो अब वो हम डाइजेस्ट कर चुके हैं, इतना याद रखिएगा। ऐसा नहीं कि अब आप हैवी पोजीशन लेकर बैठ जाओ और बाद में आपको पछताना पड़े। अभी के लिए इतना ही। बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ बहुत जगह अवेलेबल है, मैंने बताया हुआ है, उसका आप फ़ायदा उठाओगे, आपके लिए अच्छा रहेगा। हम मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए बाय।